एक कप पोहा और एक कच्चे आलू से बनाने वाले ढेर सारा नाश्ता। रिजल्ट देख सकते हो दोस्तों, बाहर से कितने क्रिस्पी, अंदर से रुई जैसे सॉफ्ट है। बहुत ही कम खर्च में बनकर तैयार हो जाता है। शाम की छोटी मोटी भूख लगे तो हमेशा कुछ नया खाने का मन होता है, तो एक बार ये नाश्ता आपके लिए परफेक्ट है। हाँ दोस्तों, गर्मा गर्म चाय के साथ मिल जाए तो और बड़ा मज़ा आ जाता है। मैं उम्मीद करूँगी कि तरीका आपको बहुत ही पसंद आएगा। बाहर से कुछ भी लाना है, घर की सामग्री से बनाने वाले झटकी पट एक बार बनाकर देखो मेरे तरीके से, एक बार बनाए तो बार बार इस तरीके से बनाओगे। तो यहाँ पर हम लेंगे एक कप पोहा, रेगुलर वाला पोहा लेना है, जो कांदा पोहा हम खाते हैं ना वही पोहा लेना है दोस्तों, और सभी के घर में होता ही है। और पोहा को मैं अच्छी तरह से छन्नी से छान कर लेना है और कपड़े से पोंछ लेना है। थोड़ी बहुत इसमें मट्टी या गंदगी होती है ना, इसलिए ये प्रोसेस हमने पहले ही कर ली है। तो आप देख सकते हो अच्छी तरह से हमने साफ़ कर लिया है पोहा इस तरीके से। तो एक कप लेना, एक कप पोहा से बहुत ढेर सारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। यहाँ पे मिक्सर का बर्तन लेना है और जो मिक्सर का बर्तन लिया इसमें हमें पोहा डाल देना है, सारा ही डाल देना है। और इसी के साथ ही हम डालेंगे दो चम्मच जितना दलिया। यदि दलिया घर में ना हो तो कोई बात नहीं, परेशान नहीं होना है, तो दो चम्मच बेसन का आटा भी आप इसमें ले सकते हो। बेसन का आटा ले रहे तो मिक्सर के जार में नहीं पीसना है, हमें इस बात का ध्यान देना है। दलिया ले रहे तो मिक्सर के जार में हमें पीस लेना है दो चम्मच डाल के। और अब इसे पाउडर के जैसे पीस लेते हैं, पानी थोड़ा भी डाले नहीं दोस्तों, इस बात का ध्यान देना है। वीडियो आपको हमारा कैसे लगा तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ पे अच्छी तरह से हमने पाउडर के जैसे पीस लिया, आप देख सकते हैं इस तरीके से। हाँ दोस्तों, एक बार ये रेसिपी आप खाओगे तो खाते ही रह जाओगे, गारंटी के साथ हम आपको बताते हैं। अब इसे ऐसे ही छोड़ेंगे, अभी करेंगे मेन प्रोसेस। यहाँ पे एक कच्चा आलू लेना है, बड़ा वाला हो तो एक ही लेना, छोटा वाला आलू तो दो लेना। आलू को मैंने पहले ही धो लिया है पानी से, अभी इसे छिलके निकाल लेना है। एक ही आलू लेना है दोस्तों, बहुत सारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। यदि आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हो तो दो आलू ले सकते हो। अब यहाँ पे हम लोग पाँच छः लोगों के लिए बना रहे हैं ना, इसलिए यहाँ पे हमने एक आलू लिया है। अचानक आपके घर में कोई मेहमान आ जाए, आपको टेंशन होता है क्या बनाए नाश्ते में, तो ये रेसिपी सबसे आसान तरीका है, वो बनकर भी तैयार हो जाती है। ज़्यादा समय लगता नहीं, वो ज़्यादा खर्चा भी इसमें लगता नहीं, घर की सामग्री से ये बनकर तैयार हो जाता है। देख सकते हो अभी इसे मैं साइड कर लेती हूँ और चक्कू ले लेती हूँ और मिक्सर का बर्तन ले लेना है तुरंत ही। अब चक्कू से यहाँ पे इसे छोटे-छोटे पीसेस कर लेना है, क्योंकि हमें इसे महीन पीसना है ना, इसलिए जितना छोटा पीस करोगे उतना अच्छा है। यदि थोड़ा मोटा बहुत हो गया तो फिर थोड़ा बहुत आलू इसमें रह ही जाता है, तो इस बात का ध्यान देना है, छोटे-छोटे कट कर लेना है आलू को। अब यहाँ पे दो हरी मिर्च लेनी है। यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो कम मिर्ची डालें, यदि आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो तो मिर्ची भी आप इसमें ज़्यादा डाल सकते हो। अब यहाँ पे लेंगे दो इंच अदरक का, सॉरी एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसे हमने छोटे छोटे साइज में कट कर लेना है। कट करने का कारण इसलिए कि जब हम लोग इसे पीसेंगे तो अदरक का टुकड़ा ना रहे, इसलिए यहाँ पे छोटे छोटे साइज में अदरक को भी कट करके डालना है। अब यहाँ पे डाल देते हैं आधा चम्मच से थोड़ा कम वरियाली यानी बड़ी सौंफ। इसकी जो टिक्की होती है ना बहुत ही अच्छी लगती है स्वाद में।
अब यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच जितनी अजवाइन। अजवाइन को भी आपको लगा क्रश तो किया नहीं, नहीं दोस्तों हम इसे पीसे नहीं, इसमें इसके साथ ही अच्छी तरह से क्रश हो जाएगा। आधा चम्मच जीरा डाल देते हो, बिना पानी के अच्छी तरह से इसे महीन पीस लेते हैं। अभी आपको लगा पानी क्यों नहीं डालना, पानी इसलिए नहीं डालना है दोस्तों क्योंकि आलू में पानी होता है ना, इससे अच्छी तरह से महीन पीस कर हो जाता है। अब यहाँ पे देख सकते हो आलू अच्छी तरह से पीस कर हो चुका है। यहाँ पे हमने थोड़ा भी पानी नहीं डाला नहीं दोस्तों, आप देख सकते हो इस तरीके से पीस कर होना चाहिए। तो पोहा पीस कर रखा था वो ले लेते हैं और यहाँ पे आलू पीस कर रखा था वो इसके अंदर हमें डाल देना है सारा ही। अभी इसमें थोड़ा बहुत बचा कुचा आलू होगा ना, इसमें हमें डालना है, इसमें पानी डाल देना है, वेस्टेज नहीं करना है दोस्तों। तो यहाँ पे मैं पानी डाल देती हूँ आधा कप से करीब। अब इसे मैं थोड़ा मिक्स कर लेती हूँ चमचे से। पानी की आवश्यकता लगी तो पानी डालना है, नहीं लगी तो नहीं डालना है। क्या होता है कभी कभार पानी लग भी जाता है, कभी कभार नहीं लगता है। अभी आपको ऐसे डबल माइंड आपने हमको कर दिया, नहीं दोस्तों क्या होता है कई आलू में ज़्यादा पानी होता है, कई आलू में बहुत ही कम पानी होता है, इसलिए मैंने आपको ये क्लियर कर लिया है। तो अभी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है हमने। अभी यहाँ पे डाल देते बाकी के मसाले, चमचे को कर लेते थोड़ा साइड। अभी इसे थोड़ा एकदम चटपटा स्वाद हम देंगे, जैसे आपके घर में कोई अचानक मेहमान आ जाए आप इसे आसानी से बनाओगे तो खाते ही रह जाएँगे। सही में बहुत ही कम समय में बनकर ही तैयार हो जाता है। अब यहाँ पे भी मेथी का सीज़न है, इसलिए यहाँ पे मैंने आधा कप से थोड़ा कम मेथी डाल देनी है। फ्रेश फ्रेश सीज़न है इसलिए, और मेथी खानी है और सेहत के लिए बहुत ही गुणकारी होती है। बच्चे लोग तो नाटक करते हैं, इसलिए बच्चों को लिए दो, ऐसा कड़वा तो थोड़ा भी लगेगा नहीं, इस बात की मैं आपको गारंटी देती हूँ। अब यहाँ पे डालेंगे दो चम्मच तिल। तिल भी ठंडी के में खाना ही चाहिए क्योंकि बहुत ही गर्म होती है और सेहत के लिए भी अच्छी होती है, और तिल तो खाना यानी खाना ही है, इसलिए यहाँ पे हमने थोड़ी थोड़ी रेसिपी हम क्या तिल डालते हैं, इसने तो इसी तरीके से बच्चे खा लेते हैं। आधा चम्मच से करीब हमें चिल्ली फ्लेक्स डाल देते हैं। इसी के साथ हम डालेंगे पाव चम्मच जितना चाट मसाला, एक चटपटा स्वाद आने के लिए। आधा चम्मच डाल देते धना पाउडर। अब यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच जितनी हल्दी। हल्दी के साथ ही हम डालेंगे ढेर सारा कटा हुआ धनिया। अब यहाँ पे जाएगा स्वाद अनुसार नमक। बहुत ही कम सामग्री से बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। भाई इतनी सामग्री आपने डाली ना, इससे भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आती है टिक्की का। तो यहाँ पे दो चम्मच ऑयल डाल देती हूँ एक सॉफ्ट बनाने के लिए। देख सकते छोटा वाला चम्मच यूज़ करना है, बड़ा वाला ना करे। ये वाला चम्मच मैं आपको बता रही हूँ, ये डालना है। अब इसे अच्छी तरह से हाथों से पहले मिक्स कर लेती हूँ। जब हमें पानी की आवश्यकता लगी तभी पानी डालना, नहीं तो नहीं डालना है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। रेसिपी ये कैसी लगी तो दोस्तों कमेंट करके बताना है, और चैनल पे नए होगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। सारी सामग्री को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। देख सकते तो पूरा ड्राई हो गया है, तो आलू में थोड़ा कम पानी था इसलिए तो अभी यहाँ पे हमने पानी ले लेना है। जो मिक्सर के जार में हमने मसाला या आलू को पीस कर रखा था वो इसमें ही हमने पानी ले लिया है, और थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना और इसका सॉफ्ट सा डो बना लेना है। सॉफ्ट सा डो बनाना है, ज़्यादा टाइट ना, जैसे हमारा रोटी का आटा कैसे होता है वैसे इसे बनाना है दोस्तों।
टाइट सा डो ना बना इस बात का ध्यान देना, क्योंकि पोहा पानी पी लेता ना, इसलिए यदि आप कम डालोगे फिर पोहा पानी एकदम टाइट हो जाए, जैसे चाहिए वैसे हमारे वड़े बनेंगे नहीं। आप देखो कितना अच्छी तरह से एकदम अच्छी तरह से डो लगकर तैयार हो जाता है। यहाँ पे मैंने आपको स्किप करके नहीं बताया है, एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। देख सकते हो, वाव, अब एकदम बढ़िया सा डो बनकर तैयार हो गया है। मैं लेके बता देती हूँ इस तरीके से, है ना। वाव, यम्मी यम्मी। हाथों का भी अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। अब यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ले लेती हूँ, हाथों को ग्रीस कर लेती हूँ, क्योंकि जब हम टिक्की बनाएंगे तो हाथों में ये चिपके ना। और जो साइज़ के आपको टिक्की चाहिए वो साइज़ के आपने टिक्की बनाना है। देखा ना दोस्तों कितना आसान सा नाश्ता है। अचानक मेहमान आ जाए तो आप इसे आसानी से बना सकते हो। यदि मेथी आपको नहीं मिली तो मेथी को आप स्किप भी कर सकते हो। अभी मेथी का सीज़न है इसलिए यहाँ पर हमने मेथी डाली है ना, इसलिए अभी इस तरीके से पतली पतली यहाँ पे टिक्की करेंगे। जितनी अच्छी पतली बनाओगे ना दोस्तों उतनी ये टिक्की एकदम कुरकुरित लगेगी खाने में। यदि बच्चों के लिए बना रहे हो तो बच्चों को भी देना है, बहुत ही अच्छी लगती है। कम मेथी डालें क्योंकि बच्चे लोग कड़वा नहीं खाना पसंद करते ना, इसलिए इस तरीके से हमें टिक्की बना लेनी है। अभी आपको लिए मेथी हाथों से सरे चिपक रही, कोई बात नहीं, ये जब फ्राई होगी ना एकदम कुरकुरित लगेगी खाने में, तो इसलिए यहाँ पे हमने कच्ची मेथी डाली है। तो बाकी की सारी टिक्की ऐसे ही बना लेते हैं सेम टू सेम। अब यहाँ पे सारे वड़े बनकर तैयार कर लिया हमने। आप देख सकते हो इस तरीके से एक जगह ऑयल गर्म हो चुका है, अभी इसे फ्राई कर लेते हैं। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है, आप देख सकते हो। अभी एक एक टिक्की लेनी है, इसमें हमें डालते जाना है। हाँ दोस्तों, गर्मा गर्म ऑयल चाहिए, ठंडा ऑयल बिल्कुल भी नहीं चाहिए, इस बात का आपने ध्यान देना है। तो यहाँ पे हमने टिक्की डाल देनी है। आप यदि फ्राई नहीं करना पसंद करते तो शैलो फ्राई भी इसमें कर सकते हो। जैसे हमने टिक्की डाली इसे तुरंत टच ना करें, थोड़े टाइम के बाद हमें इसे टच करेंगे। अब यहाँ पे चमचा लेना है, चमचे से एक एक टिक्की को हमें दो चमचे के सहायता से पलटी कर लेना है। बहुत ही बढ़िया बढ़िया बनकर तैयार हो जाती है दोस्तों, एकदम कुरकुरी टिक्की। मैं उम्मीद करूँगी कि रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आएगी और आपने घर पे ज़रूर बनाना है और हमें कमेंट करके बताना है। गर्मा गर्म चाय के साथ तो एक मज़ा ही अलग आ जाती है। तो और इसे अच्छी तरह से हमें गोल्डन फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो हमारी टिक्की अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। इसे मैंने बीच बीच में उलट पुलट भी कर लिया है। एक जैसे इसका गोल्डन कलर आ चुका है और जो मेथी भी देख सकते हो एकदम बाहर से कितनी क्रिस्पी बन गई है। ये अच्छी तरह से क्रिस्पी बन जाती है, इसका कड़वापन होता है ना वो निकल जाता है। मैं भी आपको लेके बता देती हूँ, देख सकते हो ऑयल में से जैसे हमने निकाला इसने थोड़ा भी यानी थोड़ा भी ऑयल पिया नहीं, कुछ भी नहीं, पूरी ड्राई टिक्की हो जाती है। और ये चाय के साथ तो को बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में। इस तरीके से सारी टिक्की को हमें फ्राई कर लेना है। रिजल्ट से आपको मालूम हो ही चुका होगा। तो घर पे जल्दी बनाना है और हमें बताना है कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी, है ना। झटकी पट बनकर तैयार हो जाता है, वो भी कम खर्चे में, ज़्यादा खर्चा नहीं, कुछ भी नहीं, घर के सामग्री से हम बनाते हैं। वाह यम्मी यम्मी। तो बाकी की सारी टिक्की ऐसे ही फ्राई कर लेते हैं।
तो देखा ना दोस्तों कैसे बना दे हमने एक लाजवाब नया नाश्ता, वो भी पोहा का मेथी का वड़ा। रिजल्ट आपके सामने दोस्तों मैं लेके आपको एक बता देती हूँ, आप देख सकते हो थोड़ा भी इसने ऑयल पिया नहीं, कुछ भी नहीं। देख सकते हो मैं रगड़ के बता रही हूँ और आवाज़ से आपको मालूम हो गया होगा इतना करारा अंदर से सॉफ्ट है, है ना, एकदम कुरकुरित हमारा वड़ा बनकर तैयार हो चुका है, एकदम यम्मी यम्मी, ऑयल नहीं पिया है। तोड़ के बता देती हूँ, यानी अंदाज़ा आ ही जाएगा आपको। एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार हो गया। बाहर की जो परत आपको दिख रही है कितनी क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट है। बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाता है और कम खर्च में। मैं उम्मीद करूँगी कि रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आई होगी। रेसिपी आपको पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और आप हमारे चैनल पे नए होंगे दोस्तों तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।